आज शुक्रवार है। शुक्र की अपनी महिमा है। यूँ तो हस्तरेखा शास्त्री ये कहते हैं कि शुक्र जिसका प्रबल हो, काम इच्छाएं उनकी प्रबल होती है, लेकिन वास्तव में शुक्र का मतलब है आकर्षण, सौंदर्य के प्रति, सुंदर चीजों के प्रति, और कामनाएं प्रबल होती है तो काम क्या है। समाज में लोगों ने यही मान लिया है कि एक ही चीज काम है। यूं आपने देखा होगा कि कई लोग कहते हैं कि आप क्या काम कर रहे हैं, ये भी तो काम है। कई जो काम कुछ भी ना हो तो कहते हैं कि आजकल तो हमारे पास काम ही नहीं है। शुक्र का अर्थ है लगाव, आकर्षण, समर्पण। संसार के भौतिक किसी भी कार्य के प्रति हम यूं कह सकते हैं कि लक्ष्य प्राप्ति का आधार है शुक्र। यदि कार्य के प्रति, गोल के प्रति, लक्ष्य के प्रति आकर्षण ही नहीं होगा तो हम कार्य ठीक से नहीं कर पाएंगे। और दूसरे अर्थों में हम यूं देखें कि ये दिन संतोषी माता का दिन है। पुराण कहते हैं कि संतोषी माता गणपति भगवान की पुत्री है, देवी हैं, आदिशक्ति हैं। उनकी उपासना बड़े जोर शोर से की जाती है, जिसमें शुक्रवार को उपवास किया जाता है, गुड़ और चने का भोग लगाया जाता है। संतोषी माता हर प्रकार के मनोकामनाओं की पूर्ति करती है, जीवन से दुख दूर करती है, अभाव दूर करती है, धन धान्य से भरती है। दार्शनिक रूप से हम इसे ऐसे देख सकते हैं कि जीवन में कैसा भी धन आ जाए, कितना भी वैभव आ जाए, लेकिन संतोष के बिना सुख नहीं आता। इसलिए कोई भी धन आ जाए, जब संतोष धन आए तभी मनुष्य सुखी होता है। विवेक के प्रतीक है भगवान गणपति। जिसके जीवन में विवेक होता है, डिसीजन मेकिंग पावर होता है, सही निर्णय लेने की क्षमता होती है, उसके जीवन में ही संतोष आता है। अर्थात उसकी पुत्री ही संतोषी होती है। हम खूब वैभव कमाएं, खूब धन कमाएं, खूब नाम कमाएं, लेकिन यदि संतोष करना नहीं सीखेंगे तो दुख तो आना ही है, क्योंकि महत्वाकांक्षाओं की कोई सीमा नहीं है, उसकी कोई लिमिट नहीं है। हम आज पूरे विश्व के लोगों को देखें तो वो यही कहते हैं कि इच्छाओं आकांक्षाओं की सूची बनाई जाए तो इंसाइक्लोपीडिया भर जाए, लेकिन मनुष्य की मनोकामनाओं की पूर्ति नहीं होती है। सारे मनोकामनाओं की पूर्ति नहीं होती, कुछ न कुछ अधूरा रह ही जाता है। एक बार एक भिखारी ने नारद मुनि से कहा कि हे नारद मुनि, एक चिट्ठी लिख दीजिए कुबेर के नाम से। उन्होंने चिट्ठी लिख दी कि मैं भिक्षा मांग मांग के परेशान हो गया हूँ, आप अगर चिट्ठी लिख दे तो कुबेर जी मुझे थोड़ा धन दे दे तो मेरा काम चल जाए।
भिखारी देवलोक गया कुबेर के पास और कुबेर ने दान देना शुरू किया। दान देते देते भिखारी का झोला तो भरा नहीं, लेकिन कुबेर का खजाना खाली हो गया। उन्होंने नारद मुनि से पूछा कि ये क्या हुआ? नारद मुनि आए और देखा उसके अंदर एक झोली के अंदर आदमी की खोपड़ी थी। नारद मुनि ने कहा, दुनिया का कोई भी खजाना भर जाए, झोली भर जाए, लेकिन आदमी की खोपड़ी कभी पूरी तरह नहीं भर सकती है। वो एक जाए तो दूसरे की कामना करने लगेगा। इसलिए सबसे बड़ा सुख है संतोष। हम पुरुषार्थ करें, परिश्रम करें, वैभव कमाएं, यश कीर्ति कमाएं, लेकिन संतोष करना भी सीखें। ये संतोषी माता का दार्शनिक रूप है। यो तो उपासना की दृष्टि से हम संतोषी माता का व्रत करें, उपवास करें शुक्रवार के दिन, और जीवन में संतोष आए इसकी कामना करें। अगर संतोष आता है तो वैभव स्थिर रहेगा, आपका विवेक स्थिर रहेगा, संकट और कठिनाइयां जीवन से दूर हो जाएंगी। तो यूं तो सभी लोग संतोषी माता के व्रत की विधि जानते हैं, कथा भी जानते हैं। तो आप इस दिन उपवास करें, व्रत करें, गुड़ चने का भोग लगाएं। इस तरह से इस दार्शनिक पक्ष को भी अवश्य याद रखें कि उपासना का फल होता है। उपासना का अर्थ होता है ईश्वर के करीब बैठना, आसन लगाना परमात्मा के समीप। तो हम शुक्रवार को उस देवी के समीप आसन लगाते हैं जहां से हमें संतोष मिलता है, और वो पुत्री है गणपति की, अर्थात विवेक की। तो विवेक हमारे अंदर स्थिर रहे, इसके लिए संतोषी माता की उपासना बड़ा ही उपयुक्त है। उपासना से हमारे अंदर शक्ति आती है और उस शक्ति से हमारे जीवन में ऊर्जा का संचार होता है और हम जीवन में सब कुछ कर पाते हैं। शुक्रवार बड़ा ही शुभ है। संतोषी माता की उपासना या शुक्रवार का आत्मचिंतन, क्योंकि ग्रहों की अलग-अलग दशा होती है और हर बार अलग-अलग ग्रहों के किरणों का प्रभाव मनुष्य के शरीर पे होता है और उन किरणों का पूरा-पूरा असर हमारे षटचक्रों, उपत्तिकाओं और ग्रंथियों पे तब हो पाता है जब हम कम भोजन करें या उपवास करें। तो कामना पूर्ति के लिए, काम पूर्ति के लिए, संसार में सौंदर्य आकर्षण की पूर्ति के लिए, पहले भी हमने संकेत किया कि सामान्य तौर पे शुक्र के लिए काम का ही प्रतीक माना जाता है, लेकिन काम का अर्थ व्यापक है। जो भी काम इस संसार में हम करते हैं, नौकरी करते हैं उसे भी हम कहते हैं कि हम काम कर रहे हैं, मजदूरी करते हैं उसको भी कहते हैं हम काम कर रहे हैं। जीवन में किया गया हर कर्म काम ही है। तो कामनाओं के प्रति और कर्म के प्रति समर्पण जो पैदा करे, लगाव जो पैदा करे, वही शुक्र है। और शुक्र की उपासना भौतिक जगत में कामनाओं की पूर्ति कराता है और हमें सौंदर्यवान, वैभववान, धनवान बनाता है।
Astro Tak ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए Astro Tak ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलॉजर से।